आए चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन 2.9 की तरफ। Which of the following can be obtained from speed time graph of a body? Initial speed, final speed, distance covered in time t या फिर acceleration of a motion. Speed time graph को कुछ यूं रिप्रेजेंट किया जाता है कि इसका वाई एक्सिस स्पीड को और इसका एक्स एक्सिस टाइम को शो कर रहा होता है। अगर फॉर एग्जांपल मैं एक ग्राफ लेता हूँ कुछ इस तरह का और मैं आपसे पूछता हूँ कि इस ग्राफ से हम इन चारों में से कौन-कौन सी चीज़ें फाइंड कर सकते हैं, तो उसका आपको तरीका बताता हूँ। जो इसका स्टार्टिंग पॉइंट होता है वो हमारे पास इनिशियल स्पीड होती है, तो इसका मतलब यह है कि हम इनिशियल स्पीड फाइंड कर सकते हैं। तो पहली बात होगी कि इनिशियल स्पीड हम इस ग्राफ से फाइंड कर सकते हैं जो कि हमारे पास इस लाइन का स्टार्टिंग पॉइंट है, और जहाँ पे हमारे पास ये लाइन एंड हो रही है वो हमारे पास ऑब्जेक्ट की फाइनल स्पीड को शो कर रहा है। तो इसका मतलब है कि हम इस ग्राफ के जरिए फाइनल स्पीड को भी फाइंड कर सकते हैं। अब तीसरा पार्ट ये है कि distance covered in a time t को क्या इसे फाइंड किया जा सकता है। तो बहुत सिंपल है, आपको Distance का फार्मूला बताना चाहिए कि जो हमारे पास Distance है वो v इंटू टी के इक्वल होता है। तो अगर फॉर एग्जाम्पल मुझे इस जगह पे ऑब्जेक्ट का Distance कवर्ड निकालना है तो मुझे इसके अगेंस्ट वेलोसिटी देखनी है कि यहाँ पर कितनी वेलोसिटी थी और इसके अगेंस्ट मैंने टाइम देखना है कि यहाँ पे मेरे पास कितना टाइम था। हम जब इन दोनों चीज़ों को फाइंड कर लेंगे तो उनको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास Distance आ जाएगा। तो इट मीन्स कि हम इसकी तीसरी चीज़ भी distance covered in a time t भी फाइंड कर सकते हैं। और लास्ट है हमारे पास acceleration of a motion. क्या हम स्पीड टाइम ग्राफ या वेलोसिटी टाइम ग्राफ से एक्सेलरेशन को फाइंड कर सकते हैं? तो यस, स्लोप हम निकालते इसी वजह से कि हमारे पास एक्सेलरेशन आ जाए। आपको एक्सेलरेशन का फार्मूला पता भी है कि जो हमारे पास एक्सेलरेशन है वो delta v over delta t के इक्वल है, और इस ग्राफ से आपको चेंज इन वेलोसिटी यानी कि डेल्टा वी मिल रहा है और इसकी, अ, हॉरिजॉन्टल लाइन डेल्टा टी यानी कि चेंज इन टाइम को शो कर रही है। तो आपके पास चेंज इन वेलोसिटी और चेंज इन टाइम दोनों हैं, इसका मतलब है एक्सेलरेशन भी आप फाइंड कर सकते हैं। तो आपने इस क्वेश्चन को ऐसे एक्सप्लेन करना है कि हम स्पीड टाइम ग्राफ के जरिए इसकी initial speed, final speed, distance covered और एक्सेलरेशन सारी की सारी चीज़ें फाइंड कर सकते हैं।